नमस्कार, स्वागत है आपका satya hindi डॉट कॉम पर और मैं हूं नीलू व्यास और इस प्लेटफॉर्म के जरिए आपके लिए लेकर आती हूं देश के बड़े मुद्दे। इस समय चारों तरफ एक ही मंजर है, अस्पतालों में बेड्स नहीं हैं, वैक्सीन्स नहीं हैं, ऑक्सीजन नहीं है और अगर शमशान घाटों की बात किया जाए तो चारों तरफ सिर्फ चिता ही चिता जल रही है। लेकिन कभी आपने सोचा है कि जिन जो लोग शमशान घाटों पर काम कर रहे हैं, जो लोग घरों से निकालकर डेड बॉडीज को पैक करके और शमशान घाटों पर जलाने के लिए लेकर आ रहे हैं, उनके लिए आप सोचिए किस तरीके की एक भावनात्मक यात्रा है। उनके लिए भी एक कड़ी परीक्षा की घड़ी इस समय है। आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं बहुत ही खास मेहमान जितेंद्र सिंह शंटी जी, जो कि एक बहुत जाने माने समाज सामाजिक कार्यकर्ता हैं और पद्मश्री अवार्डी भी हैं और एक उनकी एन जी ओ है जिसका नाम है शहीद भगत सिंह सेवा दल, ये उसके प्रेसिडेंट हैं और इस कोरोना की लड़ाई में, इस कोरोना की जंग में इनका काम है कि लोगों की मुसीबतों का निवारण करना। शमशान घाटों पर इस समय ये बहुत ज़्यादा सक्रिय हैं और लोगों की मदद करना, शमशान घाटों पे डेड बॉडीज को किस तरह से जलाया जाए और बाकी जितनी मदद और सहूलतें हो सकती हैं वो इस समय जितेंद्र सिंह शंटी जी कर रहे हैं। तो एक तरीके से एक कोरोना वॉरियर हैं। और जितेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है satya hindi डॉट कॉम पर।
नमस्कार।
जितेंद्र जी, मुझे पता है कि अभी आप कई घंटों आप शमशान घाट पर रहे हैं, क्योंकि आज मैंने आपसे कई बार बात करने की कोशिश की और जब जब आपसे बात करने की कोशिश किया तो आपका फ़ोन बिजी जा रहा था, क्योंकि आप शमशान घाट पर और डेड बॉडीज को जलवा रहे थे, उनके परिवारों की मदद कर रहे थे। बहुत अजीब लग रहा है आपसे ये पूछना, लेकिन किस तरीके का एक्सपीरियंस है सर आपके लिए, क्योंकि ये एक ऐसी घड़ी है जहां पर सिर्फ लाशें ही लाशें सामने नजर आ रही हैं, तो आपके लिए ये कैसी यात्रा है सर? आपके मुंह से ही, आपके शब्दों से ही आ, मैं इसको जानना चाहूंगी।
मैं अपने जीवन को धन्य समझता हूं कि मैं भारतवासी हूं और राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में रहता हूं। लेकिन आज जो दिल्ली के अंदर बीत रहा है, हो रहा है, जब मैं उसको बहुत ध्यान से देखता हूँ, रात को सोने से पहले, सोता तो हुई नहीं, खैर मैं एक दो घंटे भी नहीं सोता, सोचता हूँ तो मुझे लगता है यार कि दिल्ली के अंदर इंसान नहीं मर रहे इस समय, इंसानियत मर रही है।
ठीक है, हो क्या रहा है कि राष्ट्रीय राजधानी हो किसी देश की और हमें हॉस्पिटल जाना हो तो हॉस्पिटल बंद है, कह रहे बेड खाली नहीं है। अगर बेड देते हैं तो कहते हैं जी हमारे पास ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन है तो वेंटिलेटर नहीं है, प्लाज्मा नहीं है, इंजेक्शन नहीं है, कोविड की दवाई नहीं है। अगर आप वहाँ मर जाते हैं उस हॉस्पिटल में तो उनके पास मोर्चरी रूम नहीं है। और उसके बाद जब सुबह सरकारी मोर्ची से निकलते हैं, चार पाँच घंटे की इंतजार के बाद, फिर वहाँ से डेड बॉडी ले जाने वाली गाड़ी नहीं है सरकारी। और जब वहाँ से भी ले आए हम अपनी गाड़ी पे तो फिर शमशान घाट में तीन से चार घंटे वेटिंग है। ये हो क्या रहा है हमारे देश में? हम कैसे शान से कहते हैं कि हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हमें हमें गुमान है, हमें फख्र है कि हम हिंदुस्तानी हैं। लेकिन इस कोविड ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में सब कुछ साफ कर दिया है कि हमारी दिल्ली की सरकार ने इस एक साल के पूरे पीरियड में भी कुछ नहीं सीखा है। मैं मानता हूं कि पहली बार आया था दो हज़ार बीस में, लेकिन आज इक्कीस का मिड आने वाला है। आपको पता नहीं था कि और फैलेगा बाकी कंट्रीज को देखें तो आप क्या करा आपने? आपने हॉस्पिटल्स में ना बेड बनाए, स्ट्रेचर नहीं है जी हॉस्पिटल्स के अंदर, ऑक्सीजन नहीं है जी, वेंटिलेटर नहीं है जी। क्या फायदा जी? हमारी कथनी और करनी में फर्क
जितेंद्र जी, आपकी आवाज बहुत धीरे आ रही है इस समय, बहुत धीरे, मैं आपको बिल्कुल सुन नहीं पा रही हूँ इस समय।
लगता है कि मैं कहीं गड़बड़ कर रहा हूँ।
हेलो,
अब आ रही है आवाज सही?
हाँ आवाज आ रही है लेकिन उतनी तेज नहीं आ रही है जैसे पहले आ रही थी।
अब आ रही है ठीक?
हाँ हाँ, अब आ रही है, एकदम क्लियर अब आ रही है। हाँ, तो सर आपने कहा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज आपने कही कि इस समय इंसान नहीं बल्कि इंसानियत मर रही है। आ, कैसे कहेंगे सर इसको? ये क्या सरकारों की फेलियर है, लोगों की फेलियर है कि लोग इतने एक दूसरे की समय मदद नहीं कर पा रहे हैं? इसे कैसे देखा जाए? बहुत ही अजीब सी ये एक पूरा एक दौर है जिसे पूरा विश्व इस समय गुजर रहा है।
मैं ये नहीं कह सकता कि लोग एक दूसरे की मदद नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो सामाजिक प्रवृत्ति के लोग हैं, कोई रोटी खिला रहा है, कोई दवाइयाँ बांट रहा है, कोई पानी बांट रहा है।
हम्म
इवन then हम लोग शमशान घाट पे लकड़ी भी फ्री बांट रहे हैं। रोज दस पंद्रह फैमिलीज आती हैं कि भाई साहब पैसे नहीं है कैसे करें, तो मैं कहता हूँ नहीं यार आप संस्कार कराओ, मैं दूंगा पैसे। हमारे वॉरियर, मेरे ड्राइवर्स दिन रात भूखे प्यासे सेवा कर रहे हैं लाशों की। एक एक गाड़ी में चार चार पांच पांच लाश भी आती है। और शमशान घाट पे डेड बॉडी को जलाने वाले व्यक्ति, वो भी किसी के माँ बाप हैं, किसी के बेटे हैं, किसी के भाई हैं, दिन रात काम कर रहे हैं। लोग काम कर रहे हैं जी, काफी संस्थाएं काम कर रही हैं, बट जिनको करना चाहिए, जिनके पास अरबों रुपए का फंड है, वो एक दोष देने के अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं, अपना पल्ला झाड़ने के अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं। उनकी कथनी और करनी में कितना फर्क है, ये सब कुछ दिख रहा है इस समय कि बड़े तरीके से बोल दिया जाता है कि दिल्ली के अंदर पांच हजार बेड खाली हैं। पांच दिखाइए ना भैया, किसी हॉस्पिटल पांच बेड दिखाइए, अब ज्यादा लंबी बात नहीं करता मैं। आप हर चीज के बोर्ड दिल्ली में लगाते हैं, लगाइए ना जगह जगह बोर्ड कि इस किस हॉस्पिटल के अंदर इतने बेड खाली हैं। मैं अभी दस मिनट पहले यमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स गया था देखने के लिए कि आज उन्होंने कुछ छह सौ बेड का वहां पे आइसोलेशन सेंटर बनाया है। एक किलोमीटर की लाइन लगी हुई थी उसके बाद कारों की, उसी में लुढ़क जाएंगे, काफी लोग मर जाएंगे उसमें जी। मेरे पास तो अठारह एम्बुलेंस हैं, लेकिन छह लोग हमारी एम्बुलेंसों में मरे हैं इसी इस दूसरे को आ, समय में, जो भयानक समय आया है। हॉस्पिटल जाते हैं, बेड खाली नहीं है जी, ऑक्सीजन नहीं है जी। क्या हो रहा है, क्या कर क्या रहे हैं आप देश के सामने? इतना भद्दे मजाक कर रहे हैं आप, इतना बड़े बड़े झूठ एक जिम्मेदारी की सीट पे बैठ के बोल रहे हैं पांच हजार बेड खाली हैं। अजी उसकी लिस्ट जारी करिए ना आप, बोलिए ना लोगों को। कोई कोई ऐसा कोई सेंटर बनाया आपने जो बता सके कि लोगों को कौन सा सेंटर खाली है, कौन सा हॉस्पिटल खाली है, कहाँ ऑक्सीजन है? आप खुद ही कह रहे हो ऑक्सीजन नहीं है, बात ही खत्म हो जाती है यहाँ पे।
लेकिन जितेंद्र जी, मुझे ये बताइए कि जो शमशान घाट है वहां पर जो असली दिक्कतें हैं लोगों की, वो वहां पर क्या है?
मैं
जब एक किसी परिवार का कोई प्रियजन मर जाता है, गुजर जाता है, तो right from the starting point, जो कि मैं मान रही हूँ कि शायद एक अस्पताल है, वेंटिलेटर पर पड़ा पेशेंट डिक्लेयर डेड कर दिया जाता है डॉक्टर्स के बाद, उसके बाद जो उसकी मुश्किलों की एक जो यात्रा शुरू होती है, उसके बारे में आपसे समझना चाहूंगी ताकि व्यूअर्स को भी समझ में आए कि लोग किस तरीके की दिक्कतों का सामना कर रहे हैं इस समय।
देखिए, दिक्कत तो उसी दिन शुरू हो जाती है जिस दिन आप अपने पेशेंट को एडमिट कराते हैं।
हम्म।
आपको मिलने नहीं दिया जाता, आपको उसके साथ बात नहीं करी दी जाती। और जब पेशेंट आपका फोन करता है कि मेरे को पानी नहीं दिया जा रहा है पीने के लिए, मैं तरस रहा हूँ, पानी पिला दो, मुझे पानी पिला दो, तो उसमें जो घर में परिवार बैठा है वो क्या रोटी खा सकता है घर में? जिसके पिता, जिसकी माँ हॉस्पिटल के बेड पे भूखी प्यासी लेटी है, बाथरूम बीच में कर रही है, कपड़े को बदलने वाला नहीं है, हाथ लगाने वाला कोई नहीं है। जिन कपड़ों में पेशेंट जाता है उसकी लाश उन्हीं कपड़ों में आती है, चाहे एक महीना हो चाहे दो महीने हो। और उस लाश को लेने के लिए फिर कितने धक्के खाने पड़ते हैं उनको। और आप सब देख रहे हैं कि क्या, किस प्रकार बिना इलाज के लोग मर रहे हैं, बिना इलाज के। जब वो जाता है कोविड वार्ड में लिटा दिया जाता है, कुछ नहीं है वहां पे जी, कुछ नहीं है जी वहां पे, और वो व्यक्ति मर जाता है। जब परिवार वाले रो पीट के उसकी बॉडी को आइडेंटिफाई करके तीन तीन दिन धक्के खाते हैं, फिर संस्कार के लिए जाते हैं, वहां लाइन में लगना पड़ता है। मैंने अपनी आंखों से इस दस पंद्रह दिन के अंदर देखा है, पांच साल के बच्चे की डेड बॉडी है, बीस बाईस पच्चीस तीस के तो बहुत परिवार है। और एक बहन मेरे सामने कल डेड बॉडी उसके पति की जली, वो छब्बीस सत्ताईस साल का था, कोई व्यक्ति अच्छा व्यक्ति था, उनकी मिसेज मात्र बीस बाईस साल की थी, और वो शमशान घाट में बैठ के चूड़ियां तोड़ रही थी अपनी, और बिल्कुल इतना ज्यादा रो रही थी मैं बता नहीं सकता आपको। और वो उन चीजों को देख के मुझे रोना आ जाता है जी कि यार ये क्या हो रहा है दिल्ली के अंदर। एक पांच साल के बच्चे की बॉडी आई है, हम कहीं वो, वो लोग सेफ कहाँ हैं? आप कहते हैं घर में बैठ जाओ, आपके बयान में कोई दम तो हो कि आपको हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं, घर में बैठ जाओ, घर में आइसोलेट हो जाओ। हो गए जी, कौन पूछ रहा है जी घर में? जब आप हॉस्पिटल में नहीं पूछ रहे, घर में कौन पूछ रहा है? उनको रोटी भी चाहिए, उनको ब्रेड भी चाहिए, दूध भी चाहिए, पानी भी चाहिए, दवाई भी चाहिए, कौन पूछ रहा है जी उनको? कोई नहीं पूछ रहा। आज की डेट बताता हूँ, आज इक्कीस तारीख है, इक्कीस अप्रैल, मैंने चौंतीस डेड बॉडी शहीद भगत सिंह गाड़ियों पे हमारे वॉरियर्स ने घरों से उठाई हैं, जो घर पे आइसोलेट है। हॉस्पिटल को छोड़ दीजिए, हॉस्पिटल से सैंतीस बॉडी आई वो अलग है। छत्तीस डेड बॉडी जो घरों में लोग मरे पड़े हैं, घर वाले हाथ नहीं लगा सकते, प्रशासन को मदद करने को तैयार नहीं है, तो शहीद भगत सिंह सेवा दल को फोन आता है, हम जाके उनको सैनिटाइज करके पैक करके और शमशान घाट में लाते हैं। बहुत बुरा मंजर है जी दिल्ली का ऐसा, बहुत बुरा मंजर है। हमारे बच्चों के बच्चे भी याद करेंगे कि दिल्ली के अंदर कभी इतना बुरा समय भी आया था जी, बहुत बुरा समय।
वाकई में आपकी बातें सुनकर भी मेरे बिल्कुल रोए खड़े हो रहे हैं, जिस तरीके से आपने डिस्क्राइब किया जितेंद्र जी, वाकई में बहुत ही दिल दहलाने वाली चीज़ें हैं ये। और लेकिन जिस तरीके की शॉर्टेजेस इस समय क्रिमेशन ग्राउंड पर दिख रही है, क्योंकि मैं बहुत सारे लोगों से बात करने की कोशिश कर रही थी, उन्होंने कहा कि घंटों लोग टोकन लेकर खड़े रहते हैं, लकड़ियां नहीं है क्रिमेशन ग्राउंड्स में। तो आज इन चीज़ों के लिए आप किसे जिम्मेदार ठहराएंगे और किन किस तरीके की क्रिमेशन ग्राउंड्स पर प्रॉब्लम्स हो रही हैं? क्योंकि मैं कई लोगों से भी कल परसों भी बात कर रही थी, उन्होंने कहा कि क्रिमेशन ग्राउंड्स पर जगह नहीं है, इसलिए लोग बॉडीज लेकर बाहर सड़क पर खड़े हैं। तो क्या देख रहे हैं एग्जैक्टली आप?
मुझे भविष्य बहुत बुरा दिख रहा है जी। अगर ऐसे ही चलता रहा एक हफ्ता और, हो सकता है हमको सड़कों के ऊपर लाश जलानी पड़े, क्योंकि हम कई दिन से शमशान घाट में जला रहे थे। जब पूरा हो गया, भर गया, तो साथ में ग्राउंड पड़ा था हमारे, कभी हम उसको पार्किंग में यूज करते थे, कभी पार्क में। उसकी दीवार को चौड़ा करके हमने वहां शुरू किया। पहले दिन दस किए, बीस किए, तीस किए और आज वहां चालीस संस्कार हुए। अब कोई जगह नहीं बची है जी। अब और अगर बॉडीज बढ़ती हैं तो हम बाहर सड़क के ऊपर संस्कार किया जाएगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। जहां तक आप बात कर रहे हैं कि शमशान घाट में लकड़ी नहीं है, जब इतनी बड़ी सरकारें चल रही है, इनके पास ऑक्सीजन नहीं है तो जीवन रक्षक है, तो लकड़ी शमशान घाट में बेचने वाला वो छोटा सा दुकानदार पचास की बॉडी की रख लेगा जी, सौ की रख लेगा जी। जब दिन में ही सौ आनी शुरू हो जाएंगी तो वो क्या करेगा जी? आपको तो एक साल से पता था सरकारों को कितना बड़ा पेंडेमिक आ रहा है, आपने क्यों नहीं इंतजाम कर लिया ऑक्सीजन का? क्यों नहीं हॉस्पिटल खोल लिया आपने? क्यों नहीं वेंटिलेटर ले लिया आपने? क्यों नहीं एम्बुलेंस ली आपने? क्यों नहीं शव वाहन लिया आपने? वो छोटे छोटे शमशान घाट, कहीं बारह पाथ हैं, कहीं चौदह हैं, कहीं बीस हैं, वो कहाँ से इतना बड़ा इंतजाम करेंगे एकदम से? लॉकडाउन हो जाता है, रास्ते बंद हो जाते हैं, बाहर से लकड़ी नहीं आ सकती है, लकड़ी गीली आती है, ये इतना इंतजाम कहाँ से करेंगे लोग, बताइए ना मुझे। छोटे छोटे लोग, ये काम सरकारों का है। जब भी कहीं डिजास्टर होता है और वहाँ ये कहा जाता है, मुझे याद है मैं नेपाल गया था जब भूचाल आया, शमशान घाट वहां भर गया था, बाहर की सड़क के ऊपर एक सौ अस्सी बॉडियों को जलाया गया था, पैसे नहीं लिए गए थे किसी से, सरकार ने लकड़ियां बिछा दी थी वहां पे, वहां की सरकार ने। मुझे याद है कि वहां के एक सज्जन थे, I think I don't know विधायक थे या क्या थे, मैंने पूछा उनसे कि इतनी लाशें जला रहे हो, उनके पैसे कौन देगा? कहते नहीं हमारा फर्ज बनता है, डिजास्टर हुआ है। तो क्या दिल्ली की गवर्नमेंट का फर्ज नहीं बनता, कि दिल्ली के नेताओं का फर्ज नहीं बनता कि अगर इतनी लाशें आ रही हैं तो उनको ऐलान करना चाहिए? आप धार्मिक लोगों का ऐलान करते हो कि फला धर्म के लोगों को इस उत्सव के लिए पैसा दिया जाएगा, मैं किसी का नाम नहीं लेता। इससे बड़ा दुख की घड़ी और कब आएगी देश के अंदर? आज कोई युद्ध वाली स्थिति नहीं है, युद्ध में करते हैं ना, वार हो गया, इससे बड़ी वार नहीं आ सकती, इससे बुरा समय नहीं आ सकता देश के अंदर। मैं दावे से कह सकता हूँ, ये ये कलंक जिसके भी माथे पे लगेगा वो कभी नहीं उठेगा जीवन में, क्योंकि ये एक एक सांस जो लोगों की आज जा रही है, एक एक सांस सांस लेने के लिए तरस है लोग, और वो ऑक्सीजन से मिलती है, और ऑक्सीजन नहीं है हमारे पास। हम बड़ी बड़ी चीजें देने के वादे कर रहे हैं, आप सांस नहीं दे सकते किसी को। और जिनके बच्चे चालीस चालीस साल के, तीस तीस साल के, बीस बीस साल के मरे हैं, उनका आप कर्जा नहीं चुका पाएंगे। आज एक माँ आई थी मेरे पास रोहिणी से, पोता उनका साथ था। उन्होंने बताया कि ये बच्चा जो है पंद्रह दिन पहले इसकी माँ मर गई कोविड से, और आज इस बच्चे का पिता चला गया है उनतालीस साल का, और ये बच्चा छोटा सा यतीम हो गया है। Sorry,
Okay, it's okay Jitendra ji, please go ahead. I am really sorry. आप डिस्क्राइब कर रहे हो और मैं I am just breaking down.
ये कैसे जवाब देंगे उनको? उस माँ को बेटा कहाँ से ला के देंगे? उस बच्चे को पिता कहाँ से ला के देंगे जो यतीम हो रहे हैं? कितने घर उजड़ेंगे सोचिए। मैं एक संपन्न परिवार से हूँ, हर तरीके से मैं संपन्न हूँ। मेरे को लोग कहते हैं शंटी जी आप पद्मश्री, आप शमशान घाट क्यों बैठे हैं? तो मैं यही कहता हूँ कि मैंने इंसानियत को मरते हुए देख लिया दिल्ली में। मैं इसलिए बैठा हूँ कि किसी के साथ बदतमीजी ना हो, यहाँ पे कोई बिना लकड़ी के संस्कार के ना चला जाए, इसलिए मैं वहां बैठा हूँ। और दिख रहा है, आप एक हफ्ता रुक जाइए, अगर ऐसे ही चला तो लोग सड़कों पे आ जाएंगे, लाशें सड़कों पे चलेंगे दिल्ली के अंदर, सर नहीं उठा पाएंगे लोग जो बड़े बड़े वादे और बड़ी बड़ी बातें करते हैं। शर्मसार होना चाहिए, शर्मसार होना चाहिए।
पता नहीं जितेंद्र जी, मुझे नहीं पता कि जो ये मौजूदा सरकार है, चाहे वो राज्य सरकारें हों चाहे केंद्र सरकारें हों,
मैं यही कहना चाहूंगा। कोई सी हो, मुझे नहीं लेना देना। <clears throat> मैं यही कहूंगा मानवता गिर गई है, मर गई है मानवता।
मानवता गिर गई है और शायद सरकारें इस चीज़ को कभी एडमिट नहीं करेंगी कि उनकी तरफ से कोई भूल या चूक हुई है। आ, मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा है, लेकिन पूछूंगी आपसे एक सवाल जितेंद्र जी कि सुबह कितने बजे आप निकलते हैं, कितने घंटे आप सड़कों पर या शमशान घाट पर बिता रहे हैं? क्योंकि आपको आज कई फ़ोन्स मैंने किए, आपके बेटे से भी मेरी बात हुई और लगातार वो यही कह रहा था कि मैम पापा शमशान घाट पे ही हैं, जैसे ही आएंगे मैं आपकी उनसे बात कराऊंगा। रोज़ आपके कितने घंटे बीत रहे हैं? आपको क्या समय ठीक से मिल पा रहा है कि आप ठीक से खाएं, ठीक से पिएं?
चौदह से पंद्रह घंटे शमशान घाट पे होता हूँ, और अब तीन दिन से मैंने घर जाना बंद कर दिया है क्योंकि मुझे डर है कि मेरी वजह से घर वाले कहीं ना कहीं इफेक्टेड ना हो जाए। मैंने अपनी गाड़ी में ही अपना ब्रीफकेस रखा हुआ है और ये मेरा कार्यालय है एक जंगल नुमा जगह पे, और एक छोटा सा मैंने एक पोर्टा कैबिन बनाया हुआ है लकड़ी का। यहाँ शाम को आके सारी गाड़ियों का अगले दिन की बुकिंग देता हूँ, कहाँ कहाँ कौन सी एम्बुलेंस जाएगी, कहाँ शव वाहन जाएगा। एम्बुलेंसेज में diesel petrol and C N G डलवानी पड़ती है।
और यहीं मैं सो जाता हूँ, कार के अंदर ए सी चला लेता हूँ या वैसे सो जाता हूँ दो तीन घंटे। लेकिन अब कल की रात में पूरी रात ही सोया। मैं साढ़े ग्यारह बजे घर पहुंचा। कल अठहत्तर डेड बॉडीज थी हमारे पास सीमापुरी में, मेरे पास रिकॉर्ड है उसका। मैंने तीन दिन पहले एक वीडियो डाली थी कि पचपन डेड बॉडीज हैं, तो लोगों ने कमेंट्स दिए थे कि शंटी जी आप हमें डरा रहे हैं। मैंने कहा मैं डरा नहीं रहा, मैं आपको समझा रहा हूँ।
नहीं, आपसे बात करके तो सच में मेरा बिल्कुल दिल दहल गया है। लेकिन शंटी जी, आपका खाना पीना कैसे मैनेज कर रहे हैं सारी चीज़ें इतने घंटों तक शमशान पे रहने के बाद? क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं आजकल आप?
हरजीत को वहाँ पे एडमिट कराया। आते आते मुझे सुबह साढ़े चार बज गए, पाँच बज गए। मैंने सोचा कुछ सो लूँ, लेकिन साढ़े पाँच के बाद फ़ोन आने शुरू हो गए। जो घरों के अंदर लोगों की डेथ हुई थी उनको एम्बुलेंस चाहिए थी, डेड बॉडी की गाड़ी चाहिए थी, घर लेके आना था। आज मैं डेढ़ घंटा सोया कल। उसके बाद दिन में सुबह सात बजे से फिर मैं शमशान घाट पे हूँ। मैं तीन चीज़ें देखता हूँ आज ही। एक तो कोई परेशान ना हो कि किसी की जेब में पैसे नहीं है तो संस्कार ना रुक जाए। दूसरा, जो वहाँ ऐसे लोग कार्य कार्यकर्ता कह लो, कर्मचारी कह लो, किसी को साथ बदतमीजी ना करे और दुखे हुए दिलों से कोई फालतू पैसे ना मांगे। और तीसरा, जिनका फर्ज बनता है क्या वो कुछ करने आ रहे हैं। मैं कल हैरान रह गया कि हमारे शमशान घाट के बाद तीन चार सौ लोग बैठे थे, परिवार समेत, अंदर कम जाते हैं, भूखे प्यासे गर्मी में। मैंने टेंट लगवाया वहां पे, तो इतने में कुछ सज्जन आए और उन्होंने पानी की बोतलें बांटनी शुरू कर दी, केले बांटने शुरू कर दिए, जूस बांटना शुरू कर दिया बोतल्स में। मैंने कहा आप ये क्या कर रहे हैं, कहाँ से लाए हैं? कहते जी आज हमारा एक धार्मिक पर्व है जो आजकल चल रहा है, हमें लगा कि हम खुद खाएंगे तो इतना मजा नहीं आएगा, पर्व ऐसे मनेगा कि जो लोग गम, गम में आए हैं, शमशान घाट के बाहर बैठे हैं, जो ए सी कारों में घूमने वाले सड़क के ऊपर बैठे हुए हैं, क्यों ना उनके हम भूखे प्यासों को मदद करें। और मैंने उनको सैल्यूट किया, मैंने कहा आपका रमजान भी कबूल हो गया ऊपर वाले को। तो आज हमारा फर्ज बनता है। और एक बात बताऊं मैं, हमारे देश में बहुत प्यार है जी, जब भी कोई विपता आई है देश पे, देशवासी आगे आते हैं जी। आपने देखा नहीं प्रवासियों के लिए कितना किया है। तो कुल मिला के मेरा दिनचर्या बहुत अजीब है जी। मुझे बच्चे भी कहते हैं कई बार, मेरे दोस्त भी कहते हैं, शंटी जी और क्या चाहिए आपको यार, आप पद्मश्री हैं और अभी क्या चाहिए? मैंने कहा नो। भगत सिंह ने तेईस साल की उम्र में फांसी का फंदा चूमा था।
वो चाहते तो बिजनेस भी कर सकते थे, वो चाहते तो शादी भी कर सकते थे, पॉलिटिक्स भी कर सकते थे, लेकिन एक ही बात कही थी कि दम निकले इस देश की खातिर, बस इतना अरमान है। और मैं भी आपके चैनल के माध्यम से कहता हूँ कि जितेंद्र सिंह शंटी की जान भी चली जाएगी, पीछे नहीं हटूंगा, कुछ भी हो जाए सबको छोड़ दूंगा, लेकिन मैं सेवा नहीं छोड़ूंगा। मरते दम तक एक एक दुखी की सेवा करूंगा। मेरा बेटा जो जीत लंदन से पढ़ के आया है, मास्टर है डिजास्टर में, दोनों बेटे मेरे मनीष और जोत दोनों लगे हुए हैं मेरे साथ। मैं उनको ज़्यादा आगे नहीं आने दे रहा इस पर। मैं कहता हूँ नहीं बेटा तुम गाड़ी में रहो, मैं, मैं मैंने अपनी उम्र देख ली है, लेकिन मैं किसी के दुख को नहीं देख सकता। और इस पूरे कोरोना में भगवान करे जल्दी जाए, जब तक है और जब तक मेरे अंदर सांस है, तन से, मन से, धन से, मेरा घर बिक जाए, मैं अपने आप को इस कोरोना की सेवा से वापस नहीं ले सकता।
क्या कहूँ जितेंद्र जी, मेरे पास शब्द नहीं है, लेकिन बस यही कहना चाहती हूँ अंत में कि आज अगर शायद इंसानियत जिंदा है तो वो आप लोग, आप जैसे जो लोग आज सड़कों पर लोगों की मदद कर रहे हैं, शायद उन्हीं की वजह से है। और जहाँ तक सरकारों का सवाल है, सरकारें दावे बहुत करती हैं, लेकिन उनसे क्या भूल हुई है, उनसे क्या चूक हुई है, कहाँ कमियाँ थीं, शायद उस पर उनका ध्यान कभी भी नहीं जाता। और अगर लोग उनका ध्यान दिलाते भी हैं तो फिर उनको अलग अलग एडजेक्टिव से उनको बोला जाता है, उनको उनका उनको रेफर किया जाता है। तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। लेकिन अंत में सिर्फ आपको यही कहूँगी कि I salute you Jitendra ji and thank you so much कि आप satya hindi पर आए। और मुझे पता है आप बहुत बहुत थके हुए हैं दिन भर के बाद।
मैं भी
जी, आप कुछ कह रहे थे, बताइए।
मैं भी कहना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से कि दिल्ली के अंदर इस कोविड काल में कोई भी दुखी परिवार अपने आप को अकेला ना समझे। आपका भाई जितेंद्र सिंह शंटी, शहीद भगत सिंह सेवा दल आपके साथ है। कहीं भी अगर किसी का कोई संस्कार करने वाला ना हो या किसी के घर में डेड बॉडी पड़ी है कोई उठाने वाला ना हो, मेरा नंबर है eight seven five zero six seven double four double three. आप मुझे फ़ोन करिए, मेरी वॉरियर्स आएंगे, नहीं मैं खाली होऊंगा तो मैं भी आऊँगा, और उनका क्रीमेशन का कोई खर्चा नहीं आएगा, एम्बुलेंस का कोई खर्चा भी नहीं आएगा। मेरा फर्ज बनता है। नंबर फिर नोट कर लें, eight seven five zero six seven double four double three, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है। और अगर आप भी इस यज्ञ में, क्योंकि यज्ञ है जी, कोई आहुति देना चाहता है, अगर कोई कहता है जी मैं भी सेवा करना चाहता हूँ तन से आए, कोई कहेगा जी मैं एम्बुलेंस अपनी लगाना चाहता हूँ, आए हमारे साथ सेवा करे, कोई कहेगा मैं शमशान में लकड़ी देना चाहता हूँ, मैं समझता हूँ इससे बड़ा का बड़ा धार्मिक पर्व नहीं है, इससे बड़ा धार्मिक स्थल नहीं है। मैं आप सबका बहुत ऋणी होऊंगा। Thank you.
Thank you so much. और आपने जो Thank you so much और आपने जो नंबर दिया है उसे हम अपने टिकर पर और फ्लैश भी कर देंगे ताकि जो भी वे व्यूअर्स इस इंटरव्यू को देखेंगे तो वो उनके लिए भी एक जानकारी का स्रोत होगा।
भारत माता की जय।
Thank you so much. और आप सभी दर्शकों को ये इंटरव्यू कैसा लगा अपना फीडबैक दीजिएगा। और अंत में फिर से यही कहना चाहूंगी, I salute you Jitendra Singh Shanti ji. Thank you so much.
Bharat माता की जय।
Thank you so much.
Satya Hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।